हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर, जो कि आईपीएल का अगला मुकाबला Mumbai Indians versus Kolkata Knight Riders के बीच खेला जाएगा। इसके लिए तो दोस्तों गौर कीजिएगा, ये जो मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा, जो कि मुंबई इंडियंस का होम ग्राउंड है। और अभी तक इस ग्राउंड पर दोस्तों मुंबई इंडियंस चार में से दो मुकाबला जीत चुकी है। और इस मुकाबले में आप सभी को टीम बनाते समय कंफ्यूजन भी हो रही है क्योंकि एक तरफ है मुंबई की टीम जो कि लगातार मैचेस हार रही है और दूसरी तरफ है कोलकाता की टीम जो कि अच्छे फॉर्म में है। और इस मुकाबले में आप लोग बड़ी गलती ये कर रहे होंगे कि हमेशा की तरह बड़े बड़े प्लेयर्स को कैप्टन और वाइस कैप्टन कर रहे होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले की ड्रीम टीम में ये सारे प्लेयर्स आप सभी को कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं दिखेंगे। तो कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको बहुत ही कम लोगों ने लिया हुआ है और वो आपको इस मुकाबले में ग्रैंड लीग में अच्छा खासा रैंक दिलाएंगे, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। तो यहाँ पर आपके पास दोस्तों दो ऑप्शन है, फिलिप सॉल्ट कोलकाता की तरफ से और ईशान किशन मुंबई की तरफ से। तो सबसे पहले फिलिप सॉल्ट की बात करें, जो कि पिछला दोनों मुकाबले में अर्धशतकीय पारी खेले हैं और बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं। और इस ग्राउंड पर दोस्तों बैट्समैन को तो काफ़ी मदद मिलती ही है, तो फिलिप सॉल्ट इंपॉर्टेंट तो रहेंगे ही। तो फिलिप सॉल्ट को सबसे पहले लेंगे, उसके बाद मुंबई की तरफ से ईशान किशन को भी लेकर चलेंगे, जो कि पिछले मुकाबले में अच्छे फॉर्म में दिखे हैं। और मुंबई इंडियंस का ये होम ग्राउंड है, तो टॉप ऑर्डर का परफॉर्मेंस करना इस मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ताकि आगे की दोस्तों ये मुकाबले में बने रहें। अब इसके बाद बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आप सभी को कंफ्यूजन हो रही होगी दोस्तों, क्योंकि एक तरफ है रोहित शर्मा जो कि लगातार तीन मुकाबले से फ्लॉप हो रहे हैं और दूसरी तरफ है सूर्य कुमार यादव जो कि दोस्तों इस ग्राउंड पर इनका परफॉर्मेंस बहुत ही तगड़ा रहता है, लेकिन ये भी पिछले दो तीन मुकाबले से फ्लॉप हो रहे हैं। तभी दोस्तों तिलक वर्मा और दोस्तों नीचे से टिम डेविड और निहाल वदेड़ा को दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मौका मिल रहा है और ये लोग सारे अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों हर बार ऐसा नहीं होगा, हर बार मुंबई इंडियंस की टॉप ऑर्डर फ्लॉप नहीं होगी। इसीलिए दोस्तों जो हमारी पहली टीम रहने वाली है ये ये पूरी मुंबई इंडियंस के टॉप ऑर्डर को बैट्समैन को लेकर चलेंगे। तो रोहित शर्मा को तो मैंने यहाँ पर लिया ही है, साथ में दोस्तों सूर्य कुमार यादव को भी हम लोग यहाँ पर लेकर चलेंगे, जिनका रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर बहुत ही बेहतरीन है। और यहाँ पर हम लोग तिलक वर्मा को नहीं लेंगे क्योंकि जाहिर सी बात है ईशान किशन, रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो फिर दोस्तों लो ऑर्डर के प्लेयर्स को ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा। तो उसी हिसाब से मैं यहाँ पर सोचकर टीम बना रहा हूँ। और फिर उसके बाद कोलकाता की तरफ से हम लोग यहाँ पर श्रेयस अय्यर को लेकर चलेंगे, जो कि शुरू से ही बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और देखा जाए तो हर मुकाबले में दोस्तों ड्रीम टीम में शामिल हो रहे हैं और बहुत ही शानदार पॉइंट्स दे रहे हैं। अब बात आ जाती है दोस्तों यहाँ पर तिलक वर्मा की, तो फिलहाल दोस्तों इस टीम में हम लोग इनको नहीं ले रहे हैं, लेकिन आगे की टीम में जानेंगे कैसे आप लोग तिलक वर्मा को लेकर भी बेहतरीन टीम बना सकते हैं। और वहीं दोस्तों वेंकटेश अय्यर और रिंकू सिंह की बात करें तो इन दोनों का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं है। पिछले मुकाबले में दोस्तों रिंकू सिंह आए थे फर्स्ट डाउन बैटिंग करने ए रघुवंशी की जगह पर, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा, रिंकू सिंह का बैटिंग ऑर्डर नीचे ही है। और रिंकू सिंह के लिए थोड़ा सा मुझे दुख हो रहा है क्योंकि इनका टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप में सिलेक्शन नहीं हुआ। तो आप लोग का क्या राय है दोस्तों, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए हमें।
और वहीं दोस्तों टिम डेविड की बात करें और निहाल वदेरा की, तो अगर कोलकाता की टीम टॉस जीतती है तो उस बेसिस पर हम लोग यहाँ पर टिम डेविड और निहाल वदेरा को फोकस करेंगे, जो कि आगे की ग्रैंड लीग की टीम में जानेंगे। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हम लोग तीन ही बैट्समैन को लेकर चलेंगे। अब इसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से बात की जाए तो यहाँ पर आप सभी को उतना कंफ्यूजन नहीं हो रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको जो पांच ऑलराउंडर्स दिख रहे हैं, पांच में से तीन ही ऑलराउंडर बेस्ट हैं, जो कि दोस्तों सबसे पहला नाम है सुनील नारायण, फिर एंड्रू रसल, उसके बाद मुंबई की तरफ से हार्दिक पांड्या को भी लेकर चलेंगे। हार्दिक पांड्या की बात करें तो पिछले मुकाबले में बैटिंग से पूरी तरीके से फ्लॉप हो गए थे, जीरो रन बनाए थे, लेकिन बॉलिंग से इनको दो विकेट मिली थी। और उसके पहले मुकाबले में दोस्तों बैटिंग से चालीस पैंतालीस रन बनाए थे, तो देखा जाए तो रिसेंट में अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोग तीनों ऑलराउंडर्स को लेकर चलेंगे। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको ये बता दूँ कि इस मुकाबले में दोस्तों सुनील नारायण मुझे जहां तक लगता नहीं कि उतने इफेक्टिव साबित होंगे, क्योंकि अभी तक इस ग्राउंड पर चार मुकाबले हुए हैं इस साल, जिसमें से दोस्तों स्पिनर्स को मात्र तीन विकेट मिली है और फास्ट बॉलर को मिला है दोस्तों उनचालीस विकेट। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिल रही है, तो इसलिए सुनील नारायण को हो सके बॉलिंग में उतना मदद ना मिले। और बैटिंग से भी इनका कमजोरी सभी को पता चल गया है कि दोस्तों अगर आप लोग इनको यॉर्कर बॉलिंग कराते हैं तो ये ज़्यादा देर नहीं टिकते हैं। तो आप सभी को इस मुकाबले में जहाँ तक मुझे लग रहा है कि बुमराह नहीं तो कॉटजे आपको इनको स्टार्टिंग में ही आउट कर देंगे, लेकिन फिलहाल तो हम लोग यहाँ पर हम लोग इनको लेकर चलेंगे ही। बाकी दोस्तों मोहम्मद नबी और रमनदीप सिंह की बात करें तो उतने इफेक्टिव नहीं रहेंगे, तो इनको इनके ऊपर अभी ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा होगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर कुछ बॉलर्स ऐसे हैं जो कि दोस्तों उतने अच्छे फॉर्म में नहीं हैं, लेकिन उनका नाम बड़ा है, इसलिए सभी लोग उनको ले रहे हैं। सबसे पहला नाम आता है दोस्तों जसप्रीत बुमराह का। आप लोग यहाँ पर बुरा मत मानिएगा, लेकिन दोस्तों जसप्रीत बुमराह का पिछला तीन मुकाबला अगर आप लोग उठाकर देखिएगा तो बहुत ही बुरा परफॉर्मेंस किए हैं। और इस मुकाबले में भी दोस्तों इनका परफॉर्मेंस अगर मुंबई की टीम टॉस जीतती है तो अच्छा हो सकता है, लेकिन अगर मुंबई की टीम टॉस हारती है तो उस बेसिस पर आप लोग जसप्रीत बुमराह को ड्रॉप करके यहाँ पर आप लोग मिचेल स्टार्क नहीं तो वैभव अरोरा को ले सकते हैं। फिलहाल दोस्तों जो हमारी पहली टीम रहने वाली है, यहाँ पर मैंने टॉप ऑर्डर के ज़्यादातर प्लेयर्स को लिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं जसप्रीत बुमराह को लूंगा जो कि आखिरी ओवर में बॉलिंग कराएंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती को ना लेकर यहाँ पर मैं इनकी जगह पर वैभव अरोरा को लूंगा, क्योंकि इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को उतना मदद नहीं मिलता है। 95% दोस्तों यहाँ पर जो अभी तक विकेट मिले हैं फास्ट बॉलर को ही मिला है, तो यहाँ पर हम लोग वैभव अरोरा को लेंगे और यहाँ पर कॉटजे को लेकर चलेंगे मुंबई की तरफ से। तो दो बॉलर मैंने मुंबई की तरफ से लिया क्योंकि ये ग्राउंड दोस्तों मुंबई का है, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने तीन बॉलर लिया है, तीन ऑलराउंडर, तीन बैट्समैन और दो विकेट कीपर को। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। अब बाकी दोस्तों बात करें मिचेल स्टार्क और दोस्तों यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती की, तो आगे की टीम में भी जानेंगे कैसे आप सभी को इनको लेकर टीम बनानी है। और अगर आप लोग सोच रहे हैं कि सारे प्लेयर्स को एक टीम में ले ले तो ऐसा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों।
अब इसके बाद कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 50 परसेंट से ज़्यादा पब्लिक यहाँ पर कैप्टन करेगी सुनील नारायण को। लेकिन मैंने आपको जैसे बताया कि इनका इस मुकाबले में फ्लॉप होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे ग्रैंड लीग के हिसाब से पहली टीम में रोहित शर्मा रहने वाले हैं और वाइस कप्तान सुनील नारायण। और फाइनल टीम के लिए आप सभी लोग Telegram पर जुड़ जाएगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में डिटेल और डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद अगली ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी हमारे यहाँ पर पहले टीम कॉम्बिनेशन जो कि हमारी टॉप ऑर्डर को बैट्समैन को फेवर करते हुए रहेगी। यहाँ पर जो हमारे कप्तान रहेंगे रोहित शर्मा, वाइस कप्तान रहेंगे सुनील नारायण, दोनों मैंने विकेट कीपर को रखा है ईशान किशन, फिलिप सॉल्ट को। और ओपनिंग बैट्समैन मैंने रोहित शर्मा को लिया जो कि ईशान किशन के साथ ओपनिंग करेंगे, और सुनील नारायण को लिया जो कि फिलिप सॉल्ट के साथ ओपनिंग करेंगे। मिडल ऑर्डर से श्रेयस अय्यर और सूर्य कुमार यादव को लिया हूँ, फिर लो ऑर्डर से हार्दिक पांड्या और रसल को, और बॉलिंग में मैंने बुमराह, कॉटजे और वैभव अरोरा के साथ जा रहा हूँ। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पहली टीम जो कि टॉप ऑर्डर को बैट्समैन को फेवर करते हुए रहेगी। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दूसरी टीम के ऊपर। तो दोस्तों जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है पूरी की पूरी मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए रहेगी। यहाँ पर मैंने मिडल ऑर्डर से दोस्तों लिया हुआ है तिलक वर्मा को रोहित शर्मा की जगह पर, और यहाँ पर मैं दोस्तों मिडल ऑर्डर से लिया हूँ कोलकाता की तरफ से श्रेयस अय्यर को और रसल को। और बाकी दोस्तों मैंने इस टीम में ज़्यादा चेंजेस नहीं किया है क्योंकि कोलकाता की तरफ से भी कुछ ही प्लेयर्स जो कि कंटिन्यूअस परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और दोस्तों इस टीम में दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे सूर्य कुमार यादव रहेंगे जो कि फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आएंगे और जिनका इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। और फिलिप सॉल्ट को मैंने यहाँ पर लिया हुआ है वाइस कैप्टन के तौर पर। और यहाँ पर दोस्तों मैंने रोहित शर्मा को नहीं लिया है क्योंकि पिछली टीम में मैंने रोहित शर्मा को कैप्टन किया था और लगातार तीन मुकाबले से हिटमैन दोस्तों रोहित शर्मा फ्लॉप हो रहे हैं, तो हो सकता है इस मुकाबले में भी फ्लॉप हो जाएं। इसीलिए दोस्तों आपको क्या करनी है, सारी टीम एक जैसी कॉम्बिनेशन नहीं लगानी है। आपको जितनी भी टीम लगा रहे हैं सारी की सारी टीम में अलग अलग कैप्टन वाइस कैप्टन रखें ताकि आपके जीतने का चांसेस बढ़ जाएं। नहीं तो दोस्तों अगर आप लोग रोहित शर्मा को हर टीम में लेकर कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे और अगर by chance Rohit Sharma out हो जाते हैं तो फिर आपकी टीम सारी की सारी टीम फ्लॉप हो जाएगी। और इस टीम में दोस्तों मैंने यहाँ पर मिचेल स्टार्क को लिया है और जो कि दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि स्टार्टिंग में ही रोहित शर्मा को आउट कर देंगे। और तीनों मेरे वही ऑलराउंडर रहेंगे रसल, सुनील नारायण और हार्दिक पांड्या। और बाकी मैंने बॉलिंग से जसप्रीत बुमराह, मिचेल स्टार्क और एन थुसारा को मैं ले रहा हूँ। एन थुसारा को दोस्तों बहुत ही कम लोग लिए हुए हैं, इसलिए दोस्तों मैं इनके ऊपर फोकस कर रहा हूँ जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी दूसरी टीम जो कि मिडिल ऑर्डर को फेवर करते हुए रहेगी। अब इसके बाद बात कर लेते हैं तीसरी टीम के ऊपर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि दोस्तों ये जो मुकाबला है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में होगा जो कि मुंबई इंडियंस का होम ग्राउंड है। तो दोस्तों जो हमारी तीसरी टीम रहने वाली है पूरी की पूरी मुंबई को फेवर करते हुए रहेगी। तो मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि मुंबई की मुंबई की टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और मुंबई के बॉलर्स भी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। इसीलिए मैंने पीयूष चावला, कोटजे, बुमराह और ऑलराउंडर मिलाकर मैंने हार्दिक पांड्या चार बॉलर को लिया है। और टॉप ऑर्डर से ईशान किशन को मैंने कैप्टन किया, रोहित शर्मा को मैंने लिया, सूर्य कुमार यादव को। तो टॉप के मैंने तीनों बल्लेबाज को लिया है मुंबई की तरफ से और ऑलराउंडर मिलाकर मैंने चार बॉलर को लिया है। तो टोटल मैंने सात प्लेयर लिया है मुंबई की तरफ से, वाइस कैप्टन मैं बुमराह को कर रहा हूं। और वहीं दोस्तों कोलकाता की तरफ से बात करता केवल मैं एक ओपनर सुनील नारायण को लिया हूं क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे।
और वहीं मिडिल ऑर्डर से वेंकटेश या रिंकू सिंह और रसल को मैं ले रहा हूँ। तो ना ही मैंने फिलिप सॉल्ट को लिया क्योंकि बाकी मैंने टीम में फिलिप सॉल्ट को कैप्टन वाइस कैप्टन भी किया था। तो दोस्तों ये जो हमारी पूरी टीम रहेगी पूरी की पूरी मुंबई इंडियंस को फेवर करते हुए रहेगी। और कई बार ऐसा हुआ है कि दोस्तों एक टीम बिल्कुल भी वन साइडेड जीत जाती है और दूसरे टीम के पास उतना मौका नहीं रहता है, तो ये बिल्कुल भी उसी टाइप की कॉम्बिनेशन रहने वाली है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर चौथी टीम के ऊपर। तो दोस्तों जो हमारी चौथी टीम रहेगी ये पूरी पूरी कोलकाता का फेवर करते हुए रहेगी। कोलकाता की तरफ से मैंने फिलिप सॉल्ट को कैप्टन किया, वाइस कैप्टन दोस्तों मिचेल स्टार्क को, और मैं ये सोच रहा हूँ कि मिचेल स्टार्क आते के साथ ही यहाँ पर ईशान किशन और रोहित शर्मा का आउट कर देंगे। और कई बार ऐसा कई बार ऐसा हुआ भी है दोस्तों कि ईशान किशन और रोहित शर्मा पावर प्ले में ही आउट हो गए हैं और फिर दोस्तों सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा और टिम डेविड ने पारी संभाली है। और यहाँ पर मैं दोस्तों कोलकाता की तरफ से सुनील नारायण, फिलिप सॉल्ट को मैं लिया हूँ जो कि ओपनिंग करेंगे। फिर मिडिल ऑर्डर से श्रेयस अय्यर और बॉलिंग से मैंने लिया है रसल को, नारायण को, वरुण चक्रवर्ती और स्टार को। और वहीं कोलकाता मुंबई की तरफ से मैं केवल एक बॉलर बुमराह को ले रहा हूं। तो ये दोस्तों जो हमारी पूरी पूरी टीम रहेगी कोलकाता का फेवर करते हुए रहेगी, captain Philip Salt, vice captain Mitchell Starc. तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।